अमेरिका में वोटिंग खत्म होने के बाद नतीजों में ट्रम्प और बाइडिन में कड़ा मुकाबला जा रही है वैसे शुरुआती नतीजों में बाइडिन आगे निकलते नजर आ रहे हैं टीवी नाइन भारतवर्श आपको अमेरिकी चनाल से जुड़ी पल-पल की जानकारी आप तक लगातार पहुचा रहा है और इसके लिए अमेरिका से लेकर दिल्ली तक हमारे सम्वादाता मौझूद है सबसे पहले इस वक्त की वर्ल्ड ब्रेकिंग न्यूज आपको बता देते हैं बड़ी खबर ये कि राश्ट्रपती ट्रम्प ने जीते 9 और एलेक्टोरल वोट ट्रम्प को अब तक 109 एलेक्टोरल वोट मिले हैं बाइडेन को अब तक 139 एलेक्टोरल वोट मिले हैं यानि अब भी रेस में बाइडेन आगे चलते नज़रा रहे हैं बाइडेन को अब तक 139 एलेक्टोरल वोट मिले हैं वही ट्रम्प जो पहले थोड़े पीछे थे वो अब और आगे निकला है यानि कि 9 और एलेक्टोरल व जो बाइडन का नजर आता है लेकिन जब तक पूरे नतीजे नहीं आ जाते है तब तक कुछ भी कहना ठीक नहीं होगा तो TV9 भारतवर्ष पर अमेरिका चुराओं को लेकर लगातार कवरे जारी है ट्रम्प और बाइडन में जोरदार टक कर है ट्रम्प ने भी 100 का आखड़ा पार कर लिया है और 109 पर एलक्टोरल वोट जीत चुके है जबकि बाइडन को 139 एलक्टोरल वोट मिल चुके है आपको बताते चले कि लगातार अपडेट आपको देख रहे है देखिए ग्राफिक्स के जरीम आपको यह समझाने की कोशिश कर रहे है कि आखिर कौन बनेगा वाइट हाउस का बिग बॉस आपके सामें इस वक्त काकड़ा है जो बाइडन 139 एलक्टोरल वोट से आगे चल रहे है हालाकि दोनों के बीच ये कड़ा मुकाबला जारी है